हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Types of Future Contract को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के टाइप्स को उनके एसेट्स के बेसिस पर डिवाइड किया गया है। मतलब क्या हो गया कि जिस एसेट्स के लिए हमने ये कॉन्ट्रैक्ट किया है उसी एसेट्स के नाम पे इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का नाम पड़ जाता है, जिसको हम कहते हैं Types of Future Contract. तो basically Types of Future Contract को पांच पार्ट में डिवाइड किया गया, राइट। ये पांच पार्ट में जो डिवाइड किया गया वो कौन-कौन से हैं? एक हो गया हमारा Stock Future. It means कि यहाँ पे जब हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे जब, तो वहाँ पे हमारा अंडरलाइंग एसेट्स क्या होगा, हमारे स्टॉक्स होंगे, है ना, मतलब शेयर्स वगैरह होंगे किसी भी कंपनी के, तो उसको हम कहते हैं Stock Futures. नेक्स्ट हमारा आता है currency futures. यहाँ पे हमारा अंडरलाइंग एसेट्स क्या होगा, करेंसी। मतलब यहाँ पे जो हम, अ, आपका कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हैं, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो करेंगे दो पार्टीज, वो किसके लिए करेंगे, करेंसीज के लिए करेंगे, करेंसीज के रेट के लिए करेंगे। नेक्स्ट आया Commodity future. मतलब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो जो एसेट्स होगी जिसके लिए कॉन्ट्रैक्ट होगा वो क्या होगी, हमारी कोई भी कमोडिटी हो सकती है, मेटल वगैरह कोई भी कमोडिटी हो सकती है। नेक्स्ट हमारा आता है index future एंड नेक्स्ट हमारा आता है interest rate future, राइट। अब ये पांचों क्या क्या होते हैं हम एक एक करके इनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात हम करते हैं Stock Futures की। तो Stock Future क्या होता है, बेसिकली ये वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट होता है जहाँ पे आपको क्या मिलती है, आपको पावर मिलती है कि आप बाय या सेल कर सकते हैं स्पेसिफिक स्टॉक को प्रीफिक्स प्राइस पे एट अ सर्टेन डेट। मतलब आपने देखिए फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है हमें अच्छे से पता है ना, तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में जो भी नेचर है, जो भी चीज़ें फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की हैं वो सब यहाँ पे एप्लीकेबल होने वाली हैं कि दो पार्टीज़ रहेंगे, दोनों पार्टीज़ के बीच में एग्रीमेंट होगा, ठीक है, एक एसेट्स होगी। अब यहाँ पे अंडरलाइंग एसेट्स जो है वो स्पेसिफिक हो गई। अंडरलाइंग एसेट्स क्या होगी, यहाँ पे जो दो पार्टीज़ कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हैं वो कॉन्ट्रैक्ट किसके लिए कर रहे हैं, किसी कंपनीज के स्पेसिफिक स्टॉक को, स्पेसिफिक शेयर्स को परचेज करने के लिए, किसी कंपनी के शेयर्स को परचेज या सेल करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हैं, ठीक है। और करेंगे तो किसी फिक्स प्राइस पे करेंगे जो कि आज ही करेंगे, और कब के लिए, फ्यूचर डेट के लिए, तो उसको हम क्या कहते हैं, Stock Future कहते हैं। Is it clear? सब कुछ सेम रखिएगा, जहाँ पे आप कहते थे अंडरलाइंग एसेट्स ना, वहाँ पे आपको एसेट्स का नाम रखना होगा। तो यहाँ पे क्या हो गया, स्टॉक का मतलब क्या हो गया, स्पेसिफिक स्टॉक। स्पेसिफिक स्टॉक का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पे, स्पेसिफिक स्टॉक का मतलब होता है किसी भी स्पेसिफिक कंपनी के इक्विटी शेयर्स। जैसे मान लीजिए मैं अभी रिक-, अ, मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रही हूँ कि मुझे रिलायंस के पर्टिकुलर शेयर्स परचेज करने इस प्राइस पे, राइट, तो वो हमारा क्या हो गया, Stock Futures कहलाएगा। क्लियर है? क्योंकि यहाँ पे हमने क्या किया है, एक स्पेसिफिक कंपनी के शेयर्स को परचेज करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया है। अब ये कॉन्ट्रैक्ट बाय करने का हो या सेल करने का, डजंट, is it clear? तो उसको हम कहते हैं स्पेसिफिक Stock Futures. तो जैसे ही आप एक बार इस कॉन्ट्रैक्ट में आप इंटर कर जाते हैं तो जितने इस एग्रीमेंट के टर्म्स एंड कंडीशन है उन सब के लिए आप ऑब्लाइज्ड हो जाते हो, मतलब आपकी ऑब्लिगेशन स्टार्ट हो जाती है चीज़ों को कंप्लीट करने की, राइट। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि ये जो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो कुछ सेलेक्टेड स्टॉक्स की लिस्ट है, उन्हीं के लिए ये Future Contracts अवेलेबल होते हैं, ठीक है।
अब ये जो स्टॉक फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो जनरली जिस प्राइस पे ट्रेड होते हैं ना, वो हमेशा स्पॉट प्राइस से ज़्यादा होती है। मतलब जो भी अंडरलाइंग स्टॉक की स्पॉट प्राइस अभी चल रही है उससे ज़्यादा की प्राइस ही हमें कोट करनी पड़ती है, तभी जाके हमें क्या मिलता है, ये स्टॉक फ्यूचर्स का, अ, मतलब वो हमें एग्जीक्यूट होता है या इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट बन पाता है, राइट। तो यहाँ पे इस कॉन्ट्रैक्ट में जनरली क्या होगा, जो स्पॉट प्राइस होगी उससे ज़्यादा ही आपकी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस रहेगी, उससे ज़्यादा पे ही ये ट्रेड होता है। क्लियर है? तो ये हमारा हो गया Stock Future. नेक्स्ट हमारा क्या आता है, currency future. तो देखिए यहाँ पे भी क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, पर क्या होगा, अंडरलाइंग एसेट्स हमारी क्या होने वाली, करेंसी। अब यहाँ पे करेंसी का मतलब यहाँ पे समझिएगा, करेंसी का मतलब होता है कन्वर्जन, करेंसी कन्वर्ट करने की बात करें। करेंसी का तो सिंपल मतलब हो किसी भी कंट्री की करेंसी, जैसे हमारी रुपया हो गई, किसी के लिए डॉलर हो गई, किसी के लिए यूरो हो गई, किसी के लिए स्टर्लिंग पाउंड हो गई, येन हो गई, तो वो करेंसी हो गई। पर यहाँ पे जब आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो किस लिए कॉन्ट्रैक्ट करोगे, इन्हीं करेंसीज को एक्सचेंज करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करोगे। तो बेसिकली currency future contract क्या होता है, a currency futures contract is a standardised agreement between two parties. देखिए स्टैंडर्डाइज्ड एग्रीमेंट तो सारे कॉन्ट्रैक्ट होने वाले, क्योंकि वो क्या है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट तो स्टैंडर्डाइज होता ही है, उसका फीचर याद रखेंगे आपके लिए ईजी होगा समझना। तो currency future contract भी क्या हो गया, एक एग्रीमेंट है जहाँ पे दो पार्टीज इन, मतलब इन्वॉल्व रहेंगी, जो कि क्या करने वाली हैं, एक्सचेंज रेट, मतलब जो भी एक करेंसी का दूसरी करेंसी से कन्वर्जन है ना, तो कितने अमाउंट का कन्वर्जन है और किस रेट पे कन्वर्जन होगा ना, वो रेट ये क्या करती हैं, प्री डिटरमाइंड कर लेती हैं और एक फ्यूचर की स्पेसिफिक डेट के लिए। क्लियर है? तो उसको हम कहते हैं currency future contract. मतलब समझिएगा कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है तो दो पार्टीज़ होंगी, कॉन्ट्रैक्ट करेंगी फ्यूचर डेट के लिए, और एक रेट जो होगा वो आज ही डिसाइड हो जाने वाला है, फ्यूचर डेट के लिए होगा पर आज ही डिसाइड हो जाएगा, लेकिन साथ में ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है तो हर दिन सेटलमेंट चलता रहेगा। क्लियर है? अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो दो पार्टीज़ कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं ना कि फ्यूचर में प्राइस फिक्स कर रही है, जो प्राइस है ना वो प्राइस क्या है, एक्सचेंज रेट है। प्राइस क्या है, एक्सचेंज रेट। मतलब यहाँ पे हमारा एसेट्स है हमारी करेंसी, जो करेंसी हमें कन्वर्ट करनी है, राइट। करेंसी को जिस भी करेंसी से कन्वर्ट करना, मान लीजिए मेरे, मुझे रुपए को डॉलर में कन्वर्ट करना है, तो मैंने रुपए को डॉलर में कन्वर्जन के लिए एक एक्सचेंज रेट आज ही फिक्स कर लिया कि तीन महीने के बाद मुझे मेरे रुपए को डॉलर में कन्वर्ट करना है, पर मेरा एक्सचेंज रेट किस रेट पे मैं कन्वर्ट करूँगी वो रेट ये है। Is it clear? अब इसी रेट पे दोनों पार्टीज एग्री कर गई और वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो उसी को हम कहेंगे currency future contract, राइट। तो इन दीज कॉन्ट्रैक्ट जो अंडरलाइंग एसेट्स होगी वो हमारी क्या होगी, करेंसी का एक्सचेंज रेट होगी, है ना। करेंसी आपकी अपनी है, हम एक्सचेंज रेट को कन्वर्ट करने की बात करें तो हमारा मेन क्या चीज़ हो गया, एक्सचेंज रेट हो गया। Is it clear? जैसे एग्जांपल के लिए हम कहते हैं कि यूएस डॉलर को यूरो में करना है, उसका एक्सचेंज रेट हो गया। इंडियन रुपीज़ को आपका स्टर्लिंग पाउंड में करना है या स्टर्लिंग पाउंड को यूएस डॉलर में करना है, तो ये करेंसी कन्वर्जन करनी है, तो उसके लिए हमने रेट फिक्स कर लिया और इसी के लिए हमने कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, तो उसको कहेंगे currency future contract, राइट। तो currency future contract जो होता है बेसिकली यूज़ कौन करता है, यूज़ किया जाता है बिजनेसमैन के थ्रू, इन्वेस्टर्स के थ्रू, अपने रिस्क को कम करने के लिए, उसको हेज करने के लिए, जो भी उनका फॉरेन एक्सचेंज का एक्सपोजर है, उसका जो रिस्क है उसको कम करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है, राइट। इस बात को आप कैसे समझ सकते हैं, इस चीज़ के लिए एग्जाम्पल से इस तरह से समझिए कि मान लीजिए कोई इम्पोर्टर है, राइट। अब देखिए इम्पोर्टर है, इसका मतलब समझिए, इम्पोर्टर है इसका मतलब उसने बाहर से कोई सामान मंगाया था, क्लियर है। मान लीजिए हम कहते हैं यूएस, क्योंकि रुप-, रुपए को डॉलर कन्वर्जन आपके लिए इजी समझना हो जाता है, तो हम यहीं से समझ लेते हैं कि मान लीजिए हम इम्पोर्टर हो गए और हमने यूएस से कोई सामान मंगाया था, राइट। अब जब सामान मंगाया हमने तो हमको क्या करनी है, उसकी पेमेंट करनी है। अब जब भी हम इस तरह का कोई भी बिज़नेस करते हैं तो इमीडिएट तो काम होता नहीं है, दो महीने, तीन महीने, चार महीने के बाद का काम होता है। तो सामान हमारा तीन महीने के बाद आएगा तो हमें पेमेंट तीन महीने के बाद करनी है, या सामान हमारा दो दिन में, एक दिन में, आज जब भी आएगा हमें पेमेंट की डेट हमारी तीन महीने के बाद की है। अब आज सामान मंगाया आज की प्राइस पे, ठीक है, पेमेंट हमें करना है, पेमेंट तीन महीने के बाद करना है, तीन महीने का हमको पीरियड मिल गया, उधार के लिए मिल गया, पेमेंट हमें तीन महीने के बाद करना है। लेकिन आप सोचिए आज अगर हम पेमेंट करते तो आज का कन्वर्जन रेट लगता, क्योंकि हमको जो पेमेंट करना होगा हमें तो डॉलर में करना पड़ेगा, तो हमें अपने रुपए को डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर हमको पेमेंट करना पड़ेगा। हाँ, तो आज अगर हम पेमेंट करते तो आज का रेट तो अलग होता, पर हमें क्या मिल गया, हमें क्रेडिट अलाउ हुआ है तीन महीने का, हम तीन महीने के बाद पेमेंट कर सकते हैं। पर तीन महीने के बाद उनको तो वही एक हज़ार डॉलर, मान लीजिए एक हज़ार डॉलर का था तो उनको तो वही एक हज़ार डॉलर करना होगा, पर एक हज़ार डॉलर तीन महीने बाद करते या आज करते, पर आज करते तो आज का रेट एप्लीकेबल होता, तीन महीने बाद करेंगे तो तीन महीने का क्या रेट रहेगा हमें नहीं पता है ना। हो सकता वही एक हज़ार डॉलर पेमेंट करने के लिए तीन महीने बाद मेरे मुझे बहुत लॉस हो जाए। आज एक हज़ार डॉलर हमें साठ के रेट से साठ हज़ार देने पे एक हज़ार डॉलर मिल जा रहा है, राइट। और कल को वही मान लीजिए अस्सी का रेट चला गया तो हमें वही एक हज़ार डॉलर का पेमेंट करने के लिए अस्सी हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। अभी साठ हज़ार देने पड़ते तब अस्सी हज़ार देने पड़ेंगे, तो मेरे लिए तो लॉस हो गया। हो गया कि जब भी फॉरेन एक्सचेंज का काम आता है ना तो बहुत प्रॉब्लम आती है कन्वर्जन की। टाइम पीरियड मिलता है, कन्वर्जन रेट वेरी करता रहता है। कन्वर्जन रेट चेंज होने की वजह से आप जो जो ये इंपोर्टर, एक्सपोर्टर, ये जो बिजनेसमैन होते हैं या फिर जो इन्वेस्टर ही होते हैं, उनको एक्सचेंज का रिस्क आता है। उसी को ख़त्म करने के लिए ये लोग इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो अब इस केस में इंपोर्टर ने क्या कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि उसको पेमेंट तो तीन महीने के बाद करनी है, तो उन्होंने क्या किया, तीन महीने पे क्या एक्सचेंज रेट रहना है उस रेट के लिए आज ही कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। तो उसको कहते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करना, currency future contract करना। Is it clear? तो यहाँ पे क्या करेगा इंपोर्टर, इंपोर्टर क्या करेगा, certain amount of foreign currency उसको बाय करना, उसको एक हज़ार डॉलर बाय बाय करना था तो एक हज़ार डॉलर के लिए वो क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, currency future contract एक हज़ार डॉलर के लिए करेगा, फिक्स प्राइस पे करेगा। मतलब एक्सचेंज रेट हमारा क्या हो जाने वाला है, फिक्स हो जाने वाला है, है ना, कि एक हज़ार डॉलर हम इस रेट पे, मान लीजिए सिक्सटी फाइव का रेट हमने कहा, तो एक हज़ार डॉलर को सिक्सटी फाइव रेट पे हम खरीदेंगे, ठीक है। इस तरह का हम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और सामने वाला सेलर भी हमारे लिए मिल गया है, वो भी एग्री कर रहा है कि हम सिक्सटी फाइव के रेट पे सेल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट में जो एक्सचेंज रेट है वो लॉक कर दिया गया। मार्केट में कोई भी, कोई भी फ्लैक्चुएशंस हो रही है पर हमने एक्सचेंज रेट को क्या कर दिया है, लॉक कर दिया है। तो इससे क्या होता है, जो पोटेंशियल लॉस है, जो करेंसी कन्वर्जन या करेंसी फ्लैक्चुएशन की वजह से जो लॉस होता है, उससे ये लोग प्रोटेक्ट हो सकते हैं। इसी तरह इन्वेस्टर्स के लिए भी होता है। इन्वेस्टर्स मान लीजिए हम अप-, हम इन्वेस्टर हैं, हमने जाके यूएस में कुछ इन्वेस्टमेंट कर दी है, कर तो दी है, पर जब वो मैच्योर होकर पैसा आएगा तो आके हमें तो रिसीव करना रुपए में ना, तब तो हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा ना। तो कन्वर्ट करने पे हमें कहीं लॉस ना हो जाए, भले हमने इंटरेस्ट कमा लिया हो पर कन्वर्जन में हमें लॉस ना हो जाए, उसके लिए हमें क्या करना होगा, पहले ही कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए। तो इस तरह से इन्वेस्टर्स या बिजनेसमैन currency future, अ, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। Is it clear? तो यहाँ पे एक्सचेंज रेट को फिक्स करने की बात कही जाती है, एक्सचेंज रेट में कन्वर्जन की बात करी जाती है। नेक्स्ट आता है हमारा क्या, Commodity future. अब देखिए Commodity future Contracts क्या होगा, यहाँ पे भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है पर अंडरलाइंग एसेट्स हमारी क्या होने वाली, कमोडिटी होने वाली है। तो यहाँ पे कमोडिटी फ्यूचर्स में भी क्या होगा कि एग्रीमेंट होगा बाय या सेल करने के लिए पर्टिकुलर कमोडिटी को फ्यूचर डेट में एक प्रीडिफाइंड प्राइस पे, राइट। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, Commodity future हो जाएगा। तो जो प्राइस, प्राइस होगी, price, the price and the amount of commodity are fixed at the time of agreement. जब हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, जब एग्रीमेंट करेंगे तो उसका प्राइस, कितना अमाउंट ऑफ कमोडिटी हमको चाहिए, वो सारी चीज़ें, क्वांटिटी वगैरह, वो सारी चीज़ें हमारी प्रीफिक्स हो जाएंगी। ये तो हमें फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के नेचर से ही पता है, तो वो चीज़ें हो जाती हैं। अब बात करते हैं कमोडिटी की, तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में किस तरह की कमोडिटी की जाती है। तो बेसिकली तीन तरह की कमोडिटी का इस्तेमाल किया जाता है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में। एक हमारी होती है मेटल, एक होती है हमारी फूड और नेक्स्ट होती है हमारी एनर्जी। तो मेटल, एनर्जी, फूड, ये तीन हमारे कमोडिटीज़ होती हैं जिनके रिगार्डिंग हमारा Commodity future Contracts होता है। मतलब अगर हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं ना, तो और अगर हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं किसी मेटल के लिए, मतलब हमारा अंडरलाइंग एसेट्स क्या है, कोई मेटल है, तो हम उसका नाम क्या कहेंगे, Commodity future Contracts कहेंगे। हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर तो रहे हैं पर हम एक्सचेंज रेट के लिए कर रहे हैं, तो हम क्या कहेंगे, currency future Contracts कहेंगे। क्लियर है? तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट तो है पर अंडरलाइंग एसेट्स हमारी क्या है उसके बेसिस पे इसके नाम जा रहे हैं। तो अब ये जो तीन मैटर, तीन चीज़ें हैं जिनके, जिनको हम कमोडिटी कहते हैं और इनके रिगार्डिंग जब हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो इनको हम कहते हैं Commodity future Contracts. जैसे एग्जाम्पल के लिए समझिए, हम गोल्ड के लिए कर रहे हैं, सिल्वर के लिए कर रहे हैं, एल्युमिनियम, जिंक, निकल, कॉपर, ये सब क्या हो गया, मेटल हो गया। वहीं पे क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैसेज हो गई, ये सब हमारी क्या हो गई, एनर्जी हो जाती हैं। और वीट हो गया, कॉर्न हो गया, ऑयल सीड्स वगैरह हो गए, ये सब हमारे क्या हो गए, फूड सेक्शन में होता है, एग्रीकल्चर फूड्स वगैरह में आ जाते हैं। तो इस तरह की कमोडिटीज़ के लिए जब फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है तो उसको कहेंगे commodity future contract. Is it clear? सारी चीज़ें सेम ही हैं, बस आप अंडरलाइंग एसेट्स को समझिएगा।
तो अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं Commodity future Contract की, तो दो ये एम सी एक्स और एन सी डी एक्स जो आपको दिख रहे हैं ना, ये मेनली दो बहुत इंपॉर्टेंट इंडिया के, अ, क्या है Commodity future ट्रेड करने के लिए मार्केट है आपका, राइट। तो इंडिया में Commodity future ट्रेडेड जो होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, एम सी एक्स और एन सी डी एक्स में होते हैं। तो एम सी एक्स मतलब क्या होता है, एम सी एक्स मतलब होता है multi commodity exchange of India. तो ये क्या होता है आपके इंडिया में, इंडिया के लिए है, और बेसिकली इसका जो हेड है वो कहाँ पे है, मुंबई में है। यहाँ से वो एक्सचेंज करता है। तो यहाँ पे फ्यूचर और ऑप्शंस दोनों को ट्रेड किया जाता है मल्टी कमोडिटीज़ में। बेसिकली देखिए अगर आप ध्यान देंगे तो मेटल और एनर्जी के लिए होता है। तो ये जो फॉर्म अप हुई थी 2003 में फॉर्म अप हुई थी और सिर्फ कमोडिटी में एक्सचेंज करने के लिए ये फ्रेम की गई थी। क्लियर है। अब कमोडिटी में एक्सचेंज करने का मतलब तो आप जानते हैं कमोडिटी में तीन चीज़ें आती हैं ना, आपका मेटल भी आता है, एनर्जी भी आता है, फूड भी आता है, तीनों को कंबाइन करके हम कमोडिटी कहते हैं। तो बेसिकली मेटल और एनर्जी के लिए हमारा एम सी एक्स जाता था, राइट। वहीं पे जो हमारा एन सी डी एक्स है वो क्या है, national commodity derivative exchange limited. तो देखिए हमारा एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट होते हैं ना, बेसिकली उनके लिए एन सी डी एक्स का आपका है। तो एग्रीकल्चर हमारी एग्रीकल्चर कंट्री है तो उस हिसाब से याद कर लीजिएगा। तो नेशनल कमोडिटी है ना, नेशनल कमोडिटी और है क्या डेरिवेटिव, तो ई एक्स से क्या हो गया एक्सचेंज लिमिटेड, तो national commodity and derivative exchange limited. ठीक है, इसका भी जो हेडक्वार्टर्स है या जो चीज़ें ऑपरेट हो रही है मार्केट पर ऑपरेट जो होती है, हेडक्वार्टर नहीं सॉरी, जो जो ऑपरेशन होता है वो कहाँ से होता है, बेसिकली मुंबई से होता है, मुंबई बेस्ड होती है ये चीज़ें, राइट। सेम एम सी एक्स में भी ये चीज़ें मुंबई बेस्ड होती हैं सारी। क्लियर है। अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं, that is our interest future contract. अब interest future Contract क्या होता है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे interest rate को हम क्या करेंगे, हमारा अंडरलाइंग एसेट्स क्या होगा, interest rate होने वाला है। तो यहाँ पे हम दो पार्टीज बाय सेल करने वाली हैं, कॉन्ट्रैक्ट करने वाली हैं, ठीक है, रेट पहले से ही फिक्स करने वाली हैं, पर किस चीज़ के लिए, कोई ऐसे सिक्योरिटीज़ के लिए जिस सिक्योरिटीज़ का इंटरेस्ट होता है। तो interest rate futures are a future contract based on the interest bearing financial instrument. यहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट होगा एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट के लिए कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, उस इंस्ट्रूमेंट की बाय सेल के लिए कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है जो इंस्ट्रूमेंट कोई ना कोई इंटरेस्ट अपने साथ लिया हुआ हो। मतलब जैसे मान लीजिए ट्रेजरी बिल्स हैं, है ना, गवर्नमेंट के ट्रेजरी बिल्स हो गए, या कोई गवर्नमेंट का बॉन्ड हो, तो मान लीजिए वो कह रहा है कि 5% गवर्नमेंट बॉन्ड है, है ना, तो अब 5% उसका interest rate हो गया। तो अब ये क्या हो गया, ये इसकी रिगार्डिंग अगर हमने कॉन्ट्रैक्ट किया कि इस गवर्नमेंट बॉन्ड के 5% का जो ये गवर्नमेंट का गवर्नमेंट बॉन्ड है, इसके लिए दो पार्टीज आके कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं कि इस interest rate को भी हम अपने हिसाब से फिक्स करेंगे, कम या ज़्यादा कर लेंगे। 5% का जो गवर्नमेंट दे रही है उसके अलावा हम उसके लिए फिक्सिंग कर रहे हैं, तो वो हमारा क्या कहलाएगा, interest future Contract कहलाता है। तो पहली बात तो कि interest future Contract में क्या होगा, ऐसे अंडरलाइंग एसेट्स हमारी कौन होने वाली है, ऐसे सिक्योरिटीज़, ऐसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो इंटरेस्ट बियरिंग हो, मतलब उनके साथ कोई ना कोई इंटरेस्ट आपको मिलेगा, मतलब इंटरेस्ट हो उस पर कोई ना कोई। जैसे कोई लोन है, है ना, कोई लोन, तो लोन पे इंटरेस्ट होता है ना, तो अब उस इंटरेस्ट को हम मिटिगेट करें, उस इंटरेस्ट के रिस्क को कम करने के लिए हम इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। तो basically it is a contract between buyer and seller which agrees to buy and sell, same contract की तरह, a debt instrument at a future date when a contract expires. Futures में हम उसके, उस इंस्ट्रूमेंट्स को परचेज या सेल करने के लिए एग्रीमेंट करने वाले हैं और जिसकी प्राइस हमने क्या कर ली है, पहले से ही फिक्स कर ली है, उसकी पहली जो प्राइस है वो हम आज ही डिसाइड कर रहे हैं। क्लियर है? तो यहाँ पे जो वैल्यू होगी इस कॉन्ट्रैक्ट की वो किस पे डिपेंड करेगी, वो डिपेंड करेगी किस पे, ये जो हमारी सिक्योरिटीज़ है उस पे डिपेंड करेगी। Since the value is based on the underlying assets, तो an interest rate future is considered as a financial derivative. तो इस जो ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है ये हमारा Financial Derivatives कहलाएगा, क्योंकि इसी से ड्राइव करके हमने ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट तैयार किया और जो इसकी वैल्यू होगी वो किस पर डिपेंड करेगी, इसी इंस्ट्रूमेंट पर डिपेंड करेगी, जो ये हमारा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होगा उस पर डिपेंड करेगी। अब ये अंडरलाइंग एसेट्स हमारा कोई भी हो सकता है, जो भी इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योर इंस्ट्रूमेंट होंगे वो सब हो सकते हैं, जैसे ट्रेजरी बिल्स हो गए, ट्रेजरी बॉन्ड्स हो गए, कोई भी गवर्नमेंट के बॉन्ड्स हो गए, यूरो डॉलर्स हो गया, ये सारे हमारे क्या कहलाएंगे, आपके interest rate, interest future contract के अंडरलाइंग एसेट्स कहलाते हैं। क्लियर है? अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखेंगे हम कि ये जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट होता है ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कैश सेटल्ड होता है, right. This future contract can be cash settled और it can involve the delivery of the underlying securities. मतलब ये कैश में भी सेटल हो जाता है कि मतलब आपको ये जो इंस्ट्रूमेंट है वाकई में हैंड ओवर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि बायर के पास चला जाए, सेलर के पास से चला जाए, बायर को रिसीव हो जाए, ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा भी हो सकता है और या भी ऐसा हो सकता है कि नेट सेटलमेंट हो जाए कैश में, राइट। तो they are use for hedging and speculative purpose, दोनों के लिए, रिस्क को कम करने के लिए और स्पेकुलेट करके प्रॉफिट कमाने के लिए, इन दोनों के लिए इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट इस्तेमाल किया जाता है, राइट। यहाँ पे क्या होता है कि जो बायर होता है और जो सेलर होता है वो इन जो एसेट्स हैं जिनके interest rate की बात हम कर रहे हैं उसको पहले से ये लोग फिक्स कर लेते हैं, उस प्राइस को फिक्स कर लेते हैं, राइट। तो इसी वजह से इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट कराया जाता है। तो जो फ्यूचर प्राइस होती है वो किस पर डिपेंड करेगी, interest rate पर डिपेंड करती है। क्लियर है? क्योंकि ये इंटरेस्ट बेयरिंग सिक्योरिटीज़ है, सब कुछ इंटरेस्ट के लिए किया जा रहा है, इसीलिए इसकी जो इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की जो प्राइस होगी वो किस पर डिपेंड करेगी, डिपेंड करेगी आपकी interest rate की जो प्राइसेस है उस पर, interest rate पे डिपेंड करेगी। कैसे डिपेंड करेगी, इसके लिए एक फॉर्मूला दिया गया, मतलब इसकी प्राइसिंग, फ्यूचर की प्राइस को डिसाइड करने के लिए एक सिंपल फॉर्मूला दिया गया। उसमें क्या बोला गया, hundred minus implied interest rate, मतलब जो तो आपका अंडरलाइंग एसेट्स है ना उसका जो interest rate होगा उसको आप हंड्रेड से माइनस कर दीजिएगा, वही आपके इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस बन जाएगी। फॉर एग्जांपल आप ऐसा समझिए कि मान लीजिए अगर मैंने कहा नाइन्टी फोर प्राइस है, फ्यूचर प्राइस नाइन्टी फोर है कॉन्ट्रैक्ट की, इसका क्या मतलब होगा कि यहाँ पे जो अंडरलाइंग एसेट्स होगा वो कितना होगा आपका सिक्स परसेंट होगा। तो हंड्रेड माइनस सिक्स करेंगे तो कितना आ जाएगा?
नाइन्टी आएगा, तो 94 आपकी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस हो गई। तो अंडरलाइंग, अ, जो आपका एसेट्स है, जो सिक्योरिटी होगी, जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, उसका जो रेट होगा ना, उसको हम 100 से माइनस कर देते हैं और वही हमारी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की प्राइस डिसाइड हो जाती है। क्लियर है? तो एक्सचेंज ट्रेडेड, यहाँ पे हम अगर बात करें तो exchange traded interest rate futures कैसे, जैसे एन एस ई में अगर हम बात करें तो एन एस ई में जैसे 6 ईयर का है, 10 ईयर का है, 13 ईयर्स के हैं, गवर्नमेंट के इंडियन सिक्योरिटीज़ जिसको N B F second category में रखा गया, और 91 डेज़ के गवर्नमेंट के इंडिया के ट्रेजरी बिल्स हैं जिनको बोला जाता है 91 टी डी बी। तो ये सारे वो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिन पे डील किया जाता है, राइट। और जो भी अमाउंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट होता है उसकी जो साइज़ होती है वो कैसे रिफर करती है, वो, वो, वो कैसे उस जो साइज़ की बात करते हैं, उस अमाउंट की जो बात करते हैं वो किस किस तरह का होता है, तो उसके लिए बोला गया कि मिनिमम 2 लाख या 2000 बॉन्ड्स का होना चाहिए, उसी पे ये ट्रेड होगा। तो ये उसकी मतलब साइज़ हो गई आपकी। तो साइज़ को हम कैसे कहते हैं, टोटल अमाउंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। और वो मिनिमम अगर उसकी रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो कितना होना चाहिए, 2 लाख या फिर 2000 बॉन्ड होने चाहिए, ठीक है, तभी कोई इंटरेस्ट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड कर सकता है। एंड द लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है index future. अब हम index future कॉन्ट्रैक्ट उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए index future Contracts को समझने के लिए, क्योंकि जनरली जो लोग, अ, स्टॉक मार्केट में डील करते हैं और जैसे आप देखते हैं ना ब्रोकर्स या बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट कमाना चाहते हैं ना, तो जनरली वो इंडेक्स पे खेलते हैं, मतलब वो इंट्राडे प्ले करें या जैसे भी होल्ड करें, पर वो मेनली इंडेक्स पे काम करते हैं क्योंकि इंडेक्स ही उनको प्रॉफिट देता है, है ना। अब ये होता क्या है future contract, index future contract, वो समझ लेते हैं। पहली बात तो इंडेक्स का मतलब समझिएगा, इंडेक्स या इंडिसेस जो होती है ना वो किसी चीज़ को मेज़र करने की वैल्यू होती है। क्लियर है? किसी चीज़ को मेज़र करने के लिए हम इंडिसेस का प्रयोग करते हैं, ठीक। अब अगर हम इंडेक्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ स्टॉक मार्केट में क्या है ना, अलग-अलग इंडेक्स दिए गए हैं। जैसे कि, अ, ऐसे इस चीज़ को समझिएगा कि आपकी क्लास में, क्लास में 10 बच्चे हैं जो टॉपर्स हैं, हम तो हमने उनको क्या कह दिया, टॉपर, है ना। तो टॉपर का नाम लेते ही हमने सम-, हम समझ जाएंगे कि 1 टू 10 रैंक के बच्चे इसमें इंक्लूड होंगे। अब उन टॉपर के लिए हमने 1 लिख दिया तो 1 इंडिसेस हो गया जो डिनोट कर रहा है टॉपर 1, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा इंडिसेस क्लियर हो गया। अब इस टॉपर के अंदर वो 10 बच्चे हो गए और 10 बच्चों के लिए हमने नंबर अलॉट कर दिया 1, है ना। अब जब 1 आगे बढ़े या 1 से कम हो रहा है तो ये इंडिसेस आगे बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, और वो किस पर डिपेंड करेंगे, इन 10 बच्चों की परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेंगे। क्लियर है? तो इसी तरह ये इंडेक्स होता है। ऐसे ही स्टॉक मार्केट में भी इंडेक्स होता है, एक इंडेक्स डिसाइड कर दिया जाता है, जैसे निफ्टी बैंक बोल दिया गया तो निफ्टी बैंक बोल दिया गया तो कुछ बैंक्स पकड़ा गया, उन बैंक्स को मेज़र करने के लिए निफ्टी बैंक बोला गया, एक शॉर्ट। अब निफ्टी बैंक बढ़ेगा या घटेगा इसका मतलब वो वो बढ़ना या घटना किस पर डिपेंड करेगा, वो जितनी बैंक्स हैं जिनको इसकी कैटेगरी के अंदर रखा गया उन बैंक्स की परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेगा। तो पहले तो इंडेक्स का मतलब समझ लीजिएगा। Is it clear? Index होता क्या चीज़ है ये समझ में आया? तो इंडेक्स रिप्रेजेंट करता है, राइट, ये किस मेज़र करता है। तो कई चीज़ों को एक टर्म में मेज़र करने के लिए हम इंडेक्सिंग की बात करते हैं। अब आप कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हो इस इंडेक्स का। Is it clear? आप इस इंडेक्स का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हो। आपने Stock Future Contracts देखा था जहाँ पे आप पर्टिकुलर कंपनी के शेयर्स में डील करते थे। अब यहाँ आप एक कंपनी के शेयर्स में डील नहीं करने वाले, ऐसे सौ कंपनी को एक साथ जो रिप्रेजेंट करेगा उसमें आप कॉन्ट्रैक्ट करोगे। Is it clear? So index future क्या हो गया? Index future are contract that allow a trader to purchase और sell a financial index today and have it to resolve at a future date, right? So index future क्या होता है? index future में आप क्या करते हो, कॉन्ट्रैक्ट करते हो जहाँ पे आप परचेज या सेल करने वाले हो फाइनेंशियल इंडेक्स को। अब यही फाइनेंशियल इंडेक्स की बात जो हमने आपको समझा दी, मतलब ये मेज़र करने वाला है, अलग-अलग इंडेक्स हैं अलग-अलग चीज़ों के, एस एन एस एन पी है, फाइव हंड्रेड है, निफ्टी आई टी है, निफ्टी बैंक है, है ना, ऐसे बहुत सारे इंडेक्स हैं। अभी हम आगे इसको एग्जाम्पल में समझ लेंगे। तो ये सारे इंडेक्स हैं जिन पे आप क्या करने वाले, जिनके लिए बाय या सेल करने के लिए आप कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हो। ये सारे इंडेक्स अपने में बहुत सारी चीज़ों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनके अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगी जिनकी परफॉर्मेंस को ये मेज़र करके आपको बता रहे हैं। इनके बढ़ने या घटने पे आप अपना कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हो। क्लियर है? So it is what? It is like a future contract, provide the trader or investor the power and responsibility to deliver the contract's cash value based on the underlying index at a future date. अब आप सोचिए कि यहाँ पे कोई पर्टिकुलर एसेट्स तो वाकई में दिख नहीं रही है, क्योंकि ये तो सौ कंपनी, पचास बैंक, तीस कंपनी, इस तरह की चीज़ों के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं इंडेक्स, है ना। आप उनके लिए कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, ये अंडरलाइंग एसेट्स है, ये इंडेक्स, ये तीस कंपनियां हमारी एसेट्स हैं, हम उनकी प्राइस पे कॉन्ट्रैक्ट करने वाले हैं। तो ऐसे सिचुएशंस में हम कोई एसेट डिलीवर तो कर नहीं सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे हमेशा कैसा होता है, कैश सेटलमेंट होता है, बढ़ेगा या घटेगा तो नेट सेटल कर दिया जाता है, है ना। तो यहाँ पे जो भी अंडरलाइंग इंडेक्स होगी वो कुछ भी हो सकती है, वो बैंक हो सकती है, कोई कंपनी हो सकती है, है ना, कोई भी कंपनीज हो सकती हैं, वो कुछ भी हो सकती हैं। तो अब यहाँ पे ए, कुछ चीज़ें क्लियर करते जाएंगे इसी के साथ। जैसे स्टॉक इंडेक्स क्या होता है, स्टॉक इंडेक्स में हम क्या करते हैं, जो प्राइजेज हैं स्टॉक की ना, उसमें जो चेंज होता है वो हम मेज़र करते हैं, है ना। स्टॉक इंडेक्स की जब भी हम बात कहेंगे, हम क्या कहते हैं कि जो भी प्राइस, जो भी उस ग्रुप के स्टॉक्स हैं, मैंने हमें इक्विटी स्टॉक की बात करी तो इक्विटी की तीस कंपनियाँ ली, तीस कंपनी के शेयर्स, तीस कंपनी के शेयर्स बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं, किसी के बढ़ रहे हैं, किसी के घट रहे हैं, जो भी हो रहा ऑन एन एवरेज निकाल के हम ये देखते हैं कि तीसों कंपनी की चीज़ें एक्चुअली बढ़ रही हैं या घट रही हैं। उन तीसों चीज़ को रिप्रेजेंट जो कर रहा है वो स्टॉक इंडेक्स हो गया। अब वो बढ़ रहा है या घट रहा है तो हम ये मानेंगे कि हाँ ती, तीसों कंपनी कहीं ना कहीं मार्केट बढ़ रहा है, इन कंपनीज का मार्केट डाउन जा रहा है। इस हिसाब से हम मेज़र करते हैं, हम उसके बेसिस पर पूरी मार्केट को एनालिसिस करते हैं। क्लियर है? तो ट्रेडर्स जो होते हैं इंडेक्स फ्यूचर्स को यूज़ करते हैं हेज करने के लिए, स्पेकुलेट करने के लिए, जिससे वो क्या कर सकते हैं, जो भी इक्विटी इंडेक्स में प्राइसेस चेंज हो रही हैं उससे वो बच सकें, राइट। तो अब इंडेक्स फ्यूचर्स के कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल के साथ एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी लेंगे जिससे आप इस पूरे प्रोसेस को समझ पाएँ, राइट। तो पहले तो इंडेक्स फ्यूचर के जिसको टाइप्स कहे जाते हैं कि कितने टाइप के इंडेक्स फ्यूचर होते हैं वो आप समझ लीजिए, या इसको हम एग्जाम्पल के फॉर्म में कह देते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए S and P five hundred index. अब अगर आपने S and P five hundred index के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया कि एस एंड पी 500 का हम प्राइस कोट करते हैं इतना, तो पहले तो ये मतलब क्या हुआ ये समझते हैं। तो ये क्या है एस एंड पी 500, ये स्टॉक प्राइसेस है 500 लार्जेस्ट कंपनीज़ की जो यूएस में ट्रेड करती हैं। 500 सबसे बड़ी कंपनियों की उनकी ट्रेडिंग को कौन डिनोट करता है, एस एंड पी 500। उन 500 कंपनियों का रिप्रेजेंटेटिव क्या है, एस एंड पी 500 है। क्लियर है। तो इन्वेस्टर्स क्या कर सकते हैं, could buy और sell index future on the S and P 500 to hedge और स्पेकुलेट ऑन गेन्स और लॉसेज ऑफ द इंडेक्स। तो ये 500 कंपनी का अलग अलग अगर आप कोई शेयर परचेज करो तो आप क्या कहोगे, Stock Future Contracts कहोगे। वहीं पे अगर हमने 500 पे एक साथ की बात करी एस एंड पी, तो हम कहेंगे S and P index future contract कर रहे हैं, मतलब हम index future Contracts कर रहे हैं, किस में कर रहे हैं, एस एंड पी में कर रहे हैं। तो एस एंड पी 500 का एक अमाउंट दिखाएगा आपको। अब वो अमाउंट दिखेगा बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर आप थोड़ा भी फाइनेंशियल में इंटरेस्ट लेते होंगे और आप कोई भी न्यूज़ चैनल देखेंगे तो उसमें फाइनेंशियल न्यूज़ चैनल देखिए तो उसमें आप देखेंगे सेंसेक्स के प्राइस, निफ्टी के प्राइस इतने ऊपर इतने नीचे जा रहे हैं, ऐसे रेड और ग्रीन करके दिखाता है, अप जा रहा तो ग्रीन जा रहा है, रेड जा रहा तो डाउन जा रहा, उसमें दिखाता है कि टोटल दिखाता है, फिर दिखाता है पॉइंट फाइव परसेंट से डाउन या पॉइंट टू परसेंट से अप जा रहा है, दिखाता है ना। तो वो, वो क्या हो गया, वो पर्टिकुलर वो निफ्टी थी उसका पूरा रिप्रेजेंटेटिव वो अमाउंट था, अब वो पूरा रिप्रेजेंटेटिव अमाउंट बढ़ रहा है या घट रहा है। तो इसी तरह एस एंड पी का भी 500 है, 500 कंपनियां हैं, उनका एक अमाउंट फिक्स किया गया है। अब वो जो है वो बढ़ या घट रहा है, उस पर हम क्या करते हैं, उसकी प्राइस पे हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। क्लियर है। तो इससे हम क्या करते हैं, गेन या लॉस अर्न करते हैं। तो इसी तरह इंडियन स्टॉक मार्केट में भी कुछ मेजर index future Contracts है जो ट्रेड हो रहे हैं, उनको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। जैसे पहला है निफ्टी बैंक। अच्छा देखिए, इन्हीं सब चीज़ों को इंडेक्स फ्यूचर्स के टाइप्स भी कहा जाता है, ठीक है। एग्जाम में जैसा पूछा जाएगा आप उस हिसाब से लिखिएगा। अगर index future क्या होता है और उसके टाइप्स पूछे जाएंगे तो आपको ये सारी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी। और साथ ही में जितने भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के आपने कैरेक्टरिस्टिक्स लिखे हैं ना, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे एड ऑन करनी पड़ेंगी। मतलब जितने भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के आपने फीचर्स देखे वो सब आप index future के भी फीचर्स में लिख सकते हैं, राइट। तो निफ्टी बैंक क्या हो गया, इसे बैंक निफ्टी की तरह कहा जाता है। तो यहाँ पे ये जो बैंक निफ्टी का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, इसमें अगर आप फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो इसका मतलब ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये 12 बैंकिंग सेक्टर्स की उन लार्ज स्टॉक कंपनीज को वो रिप्रेजेंट करता है जो अच्छे से बैंकिंग में परफॉर्म कर रही होंगी, मतलब जिनका लार्ज, जिनका कैपिटल जो है, कैपिटलाइजेशन का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह की बारह बैंकिंग सेक्टर कंपनीज को रिप्रेजेंट कौन करेगा? बैंक निफ्टी। तो जो फ्यूचरcontract बैंक निफ्टी में किया जाएगा, इसका मतलब ये इंडिसेस क्या रिप्रेजेंट करेगा? इन बारह बैंकिंग सेक्टर कंपनीज को रिप्रेजेंट करेगा। Is it? इसी तरह से और भी हैं, जैसे कि हम बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की, राइट। तो ये निफ्टी है, तो अगर आप फ्यूचरcontract कर रहे हैं निफ्टी में, तो निफ्टी में futurecontract करने का क्या मतलब हुआ कि आप टॉप फिफ्टी कंपनीज़ में आप क्या कर रहे हैं, अपना कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, टॉप फिफ्टी कंपनीज़ के लिए futurecontract कर रहे हैं। अब ये टॉप फिफ्टी कंपनीज़ वो होती हैं जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड होंगी। तो जितनी भी कंपनीज़ स्टॉक मार्केट में लिस्टेड हैं उनमें से जो सबसे पहले के टॉप की फिफ्टी कंपनीज़ हैं जिनके मार्केट कैपिटलाइजेशन फ्री फ्लोट हो रहा है और ज़्यादा है, शेयर्स उनके ज़्यादा हैं, तो उन कंपनीज़ को कौन कवर करता है? निफ्टी। तो निफ्टी का जो भी इंडिसेस बढ़ रहा है या घट रहा होगा, निफ्टी के आगे जो भी अमाउंट दिखा दिखता है वो जो भी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रहा होता है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? वो इन फिफ्टीज़ कंपनीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट। और ये चीज़ें आप मतलब आप देखे होंगे फाइनेंशियल जो न्यूज़ चैनल्स आते हैं उसमें आप ये चीज़ें देखते हैं कि कैसे उसके सामने ये चीज़ें इंक्रीज़ या डिक्रीज़ होती हैं, ग्रीन एंड रेड से इंक्रीज़ डिक्रीज़ कर रही होती हैं, राइट। इसी तरह से नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारा निफ्टी आईटी। तो ये क्या हो गया, ये इसमें हम उन कंपनीज़ के शेयर्स लेते हैं जो आईटी कंपनीज़ में वर्क कर रहे थे, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो शेयर्स हैं उन शेयर्स को यहाँ पे उनकी उनकी परफॉर्मेंस को मेज़र करने के लिए निफ्टी आईटी होता है। तो निफ्टी आईटी का बढ़ना या घटना मतलब इन आईटी कंपनीज़ के बढ़ने या घटने की बात कहता है, करेक्ट। तो इनके शेयर्स में इंक्रीज या डिक्रीज को टोटली कौन एक्युमुलेट करके बता रहा है? निफ्टी आईटी बता रहा है। तो निफ्टी आईटी में futurecontract करने का मतलब इन सब में futurecontract आपने कर रखा है, क्लियर है। इसी तरीके से हमारा आता है S and P B S E Sensex, है ना। अब ये S and P B S E Sensex अगर आप इस इंडेक्स में futurecontract करते हैं, S and P B S E and Sensex में आप कर रहे हैं, तो इसका मतलब कि आप बी एस ई में, मतलब जो भी आपका बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ के जो सेंसिटिव इंडेक्स हैं उनमें तीस ऐसे सिक्योरिटीज़, जो तीस सिक्योरिटीज़ हैं उन पे आप क्या कर रहे हो, आप अपना futurecontract उनमें आप कर रहे हो, क्लियर है। तो यहाँ पे एक चीज़ जो हमेशा याद रखनी है वो क्या याद रखनी होगी, जो कि ये जितना भी आपका स्टॉक इंडेक्स है, जो भी स्टॉक इंडेक्स आप देख रहे हैं वो है तो एसेट, लेकिन एसेट की तरह ये डिलीवर नहीं किया जाता किसी बायर को, इसीलिए ये हमेशा और हमेशा कैश में सेटल्ड होगा। तो ये चीज़ पहले भी बताई, अभी भी इस चीज़ को ध्यान रखेंगे कि index future Contract में एक्चुअली कोई एसेट ट्रांसफ़र नहीं होती है, यहाँ पे सिर्फ कैश सेटलमेंट होगा, और चूँकि futurecontract तो डेली बेसिस पे ये कैश सेटल हो जाता है। Is it clear? और अब हम क्या करते हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल इसी के रिगार्डिंग ले लेते हैं, क्लियर है कि वाकई में अगर हमने निफ्टी फिफ्टी का futurecontract कर लिया तो इसका मतलब क्या हुआ और कैसे ये डेली सेटलमेंट होता है, तो इसका एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हम यहाँ पे कवर कर लेते हैं। तो एग्जाम्पल हम लेते हैं क्या है कि एक मिस्टर कीर्तन है, राइट, वो एक ट्रेडर हैं जिनका जो मार्केट में इनका जो परसेप्शन है वो बुलिश व्यू का है। बुलिश मतलब क्या होता है? बुलिश मतलब होता है, देखिए बुलिश बेयरिश दो होते हैं। बुलिश ये मानते हैं कि आज वो जो भी खरीद रहे हैं ना, फ्यूचर में इससे ज़्यादा प्राइस बढ़ने वाली है।
बुलिश मतलब आगे, तो वो हमेशा सोचेंगे कि प्राइस आगे बढ़ जाएगी, और बियरिश सोचते हैं कि आगे जाके प्राइस घट जाएगी। अब अगर आप बुलिश हो, आप सोचते हो कि आगे जाके प्राइस बढ़ने वाली है, तो आप क्या सोचोगे कि आज ही खरीद के रख लेते हैं, जिससे जब प्राइस बढ़े तो हम सेल कर देंगे और हम प्रॉफिट कमा लेंगे, करेक्ट। तो इसी तरीके से जो मिस्टर केतन थे, जो ट्रेडर हैं, वो कैसे थे, बुलिश थे। तो उन्होंने क्या कर लिया, निफ्टी फिफ्टी का एक लॉट परचेज कर लिया, करेक्ट। अब देखिए ये फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हैं किसमें, निफ्टी फिफ्टी में। और निफ्टी फिफ्टी आप समझ जाइए कि निफ्टी फिफ्टी इंडिसेस है किसका, पचास टॉप कंपनीज का, जो कि स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। तो उनकी उन पूर, उनकी पूरी पचास कंपनीज पे ये क्या करने वाले हैं, उनके लॉट को ये परचेज कर रहे हैं, निफ्टी फिफ्टी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्लियर है। तो उन्होंने क्या किया, निफ्टी फिफ्टी में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया और जो प्राइस उन्होंने रखी, उन्होंने क्या रखी, सिक्सटीन थाउजेंड टेन की प्राइस रखी और वो करंट मंथ के एक्सपायर पे ये आपका एग्जीक्यूट होगा। तो एग्जीक्यूशन डेट, जो एक्सपायरी डेट है वो हमारे सामने आ गई, तो एंड डेट हमारे सामने आ गई, मतलब इस डेट के बाद कोई सेटलमेंट इसका नहीं होने वाला, ये एंड डेट है। तो सिक्सटीन थाउजेंड टेन उसका इन्होंने फ्यूचर प्राइस रख दी, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की जो प्राइस है वो डिसाइड हो गई। अब हम क्या एज्यूम करते हैं कि निफ्टी फिफ्टी की जो स्पॉट प्राइस है, मतलब जब इन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट किया होगा उस टाइम जो प्राइस चल रही थी वो कितनी चल रही थी, फिफ्टीन थाउजेंड नाइन नाइन्टी चल रही थी, क्लियर है। तो ये एक सिनेरियो है भाई, ऐसे ही तो होता है कि मान लीजिए मैं ट्रेडर हूँ तो मैंने एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खरीदा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जब खरीदा तो हमने निफ्टी फिफ्टी लिया, निफ्टी आईटी नहीं लिया, एस एन पी नहीं लिया, हमने निफ्टी फिफ्टी ले लिया, करेक्ट। अब हमने आपको दिखाया कि बहुत तरह के इंडेक्सेस हैं, तो हमने निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स में फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया। अब जब हमने वहाँ पे किया तो उसका कोई रेट चल रहा होगा, तो जो रेट चल रहा था वो कितना चल रहा था, फिफ्टीन थाउजेंड नाइन नाइन्टी का। हमने जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया तो हमने फ्यूचर के लिए एक प्राइस डिसाइड की होगी, फ्यूचर की एक डेट डिसाइड की होगी, तो करंट मंथ जो है उसकी एक्सपायरी ही, मतलब उसका जो डेट है वही हमारा करंट मंथ के एंड का ये हमारा एक्सपायरी डेट हो गया। और हमने प्राइस जो फ्यूचर की जो प्राइस डिसाइड करी वो सिक्सटीन थाउजेंड टेन डिसाइड कर दी और हमने ख़रीदा है, करेक्ट, हमने खरीदा है सिक्सटीन थाउजेंड टेन पे, क्योंकि हमारा ये मानना था कि फ्यूचर प्राइस और बढ़ जाएगी, तो जब और बढ़ेगी और हम इतने पे खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट करके बैठे हैं तो सामने वाले को इतने पे सेल करना होगा, तो अब अगर प्राइस बढ़ेगी तो मेरा फ़ायदा है, यही हम सोच के हमने ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, क्लियर। ऐसे ऐसे ही मार्केट में होता है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अगर इंडेक्स में ले रहे हैं, किसी में भी ले रहे हैं, तो ऐसे ही होता है। तो अब सोचिए कि सिनेरियो कितने आएंगे, इनके सामने तीन सिनेरियो आ सकते हैं। एक तो ये कि केतन ने जैसा सोचा था वैसा हो जाए, वाकई में फ्यूचर में प्राइस बढ़ जाए। दूसरा, जैसा सोचा था वैसा ना हो, फ्यूचर में प्राइस बढ़े ही ना, कम हो जाए। और या फिर तीसरा कि जैसा सोचा था कि बढ़ेगी वैसा ना ही हो और फ्यूचर में जो प्राइस वो सोच के रखे थे कि इससे ज़्यादा बढ़ने वाली उतनी बढ़े ना, एग्जैक्ट उतनी ही रह जाए जितना इन्होंने प्राइस फिक्स किया था, मतलब एक सेम हो जाए, एक उससे कम हो जाए या उससे ज़्यादा हो जाए। यही तीन सिनेरियो तो होते हैं। तो सिनेरियो वन को डिस्कस करते हैं, करेक्ट। सिनेरियो वन में हम क्या कहते हैं कि जो निफ्टी फिफ्टी है वो क्या हो गया, बढ़ गया और सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का रेट आ गया, क्लियर है।
इन्होंने परचेज करने का एग्रीमेंट कितने पे किया था? 16,010 पे किया था, करेक्ट। तो सामने वाली जो सेलर पार्टी है वो ऑब्ला-, उसको ऑब्लिगेशन किसकी बन गई कि उसको 16,010 पे सेल करना ही करना है, है ना। और अभी क्या हो गया, प्राइस बढ़ गया। जैसा उन्होंने सोचा था इस सिनेरियो में बिल्कुल वैसा ही हुआ। केतन ने सोचा था प्राइस बढ़ने वाली, प्राइस बढ़ गई, बुलिश से ना। अब क्या होगा, इसके बढ़ने की वजह से जो स्पॉट प्राइस थी वो बढ़ गई, और इस बढ़ने की वजह से इनकी जो फ्यूचर प्राइस थी, इन्होंने जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट किया था जो उसकी वैल्यू थी वो भी बढ़ गई। 16,010 पे की थी, अब वो 16,200 आ गई। तो इसके बढ़ने से इनको क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस केस में केतन को 9,500 का प्रॉफिट हुआ। अब ये प्रॉफिट कैसे निकालते हैं ये समझ लीजिएगा। प्रॉफिट निकालने का बहुत सिंपल सा तरीका है कि जो प्राइस है, मतलब जो सेलिंग प्राइस है, अगर आज ही आप ऑर्डर एग्जीक्यूट करा देते हो तो ऑर्डर एग्जीक्यूट कराओगे तो सेल कर दोगे, मतलब उस जो प्राइस करंट चल रही होगी वो प्राइस, सेलिंग प्राइस, और तो आप जिस आपका जो कॉन्ट्रैक्ट की फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की जो प्राइस होगी, जिस प्राइस पे आपने एंट्री ली, जो प्राइस आपने सोचा था, जिस वो आपके फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का प्राइस, उसको माइनस कर देते हैं और मल्टीप्लाई बाई आपने जिस तरह की निफ्टी ली हो, मतलब जिस तरह का इंडिसेस लिया हो, उसकी पूरी लॉट साइज़। तो फॉर्मूला क्या बनता है, profit and loss is equal to selling price minus entry price, और ओवरऑल को मल्टीप्लाई कर देंगे लॉट साइज से, क्योंकि आप एक में तो डील नहीं कर रहे हो, एक कंपनी के शेयर में आप पूरे 50 में डील करने वाले हो। तो लॉट साइज हमारी कितनी होगी यहाँ पे, 50 होगी। तो अब देखिए यहाँ पे सेलिंग प्राइस कितनी होगी, 16,200। सेल अभी मार्केट में रेट क्या चल रहा है, 16,200, बढ़ गया रेट। तो 16,200 इस वक्त कोई भी काम करेगा, ट्रांजेक्शन करेगा, तो उसको 16,200 पे करना पड़ेगा। आपकी फ्यूचर प्राइस कितनी है, 16,010 की है, आपकी एंट्री प्राइस 16,010 की है, मल्टीप्लाई बाई 50 और कितना आ गया आपका आंसर, 9,500। ये आपकी प्रॉफिट हो गई। क्लियर है। इसी तरह जब हम सिनेरियो सेकंड लेंगे, सिनेरियो सेकंड में भी हमारा सेम एग्जांपल है, और हम सिनेरियो सेकंड में जाएंगे तो वहाँ पे क्या कर देखते हैं कि निफ्टी 50 डिक्लाइन कर गई, ठीक है, मतलब कि आपने सोचा था बढ़ेगी, बढ़ने की जगह वो घट गई, 15,800 की हो गई। अब जब 15,800 की हो गई तो क्या होगा, तो अब ऐसे सिनेरियो में होता क्या है कि केतन जो सोचे थे वैसा नहीं हुआ, है ना, म-, जो मार्केट उनके अकॉर्डिंग मूव नहीं किया। जब मार्केट उनके अकॉर्डिंग मूव नहीं किया तो अब उनको अपना एग्जीक्यूशन अगर 16,010 पे करना पड़ा तो वो तो उनके लिए लॉस हो गया। उन्होंने परचेज 16,010 पे सोचा था और 15,800 अगर वो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं होते तो 15,800 में परचेज हो जाती, पर कॉन्ट्रैक्ट में होने की वजह से उनको तो हमेशा ऑर्डर जब भी एग्जीक्यूट होगा, जब नेट सेटलमेंट जब भी हो रहा होगा 16,010 पे ही होगा, और मार्केट रेट चल रहा है 15,800, तो सोचिए परचेज करने में उनको लॉस हो रहा है नहीं। तो अब ये लॉस जो होगा वो कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, सेम सेक्शन, सेम तरीके से कैलकुलेट करेंगे, सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, और इस हिसाब से हम क्या देखेंगे कि उनको दस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ का लॉस हो गया। क्लियर है। तो अब क्यों, क्योंकि भाई जब एक्सपायरी होगी तो अगर वो परचेज़ करेंगे तो परचेज़ करते वक्त उनको 16,010 तो देना पड़ेगा, जबकि अगर ऐसा ना होता तो उनको 15,800 देना पड़ता। तो अब इस केस में उनको लॉस हो जाएगा। क्लियर है। तो ये 10,500 का उनको प्रॉपर लॉस हो जाता है इस सिनेरियो में। वहीं पे हम बात करते हैं थर्ड सिनेरियो की, कि अगर सेम एग्जांपल लेते हैं और ये समझते हैं कि निफ्टी 50 उतने पे ही क्लोज हुई, 16,010 पे ही क्लोज हो गई, जितना आपने बाइंग का अपने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पर प्राइस लगाया था उतने पे ही हो गई।
अगेन केतन क्या हो गए, केतन रॉन्ग हो गए, मतलब उन्होंने सोचा था बढ़ेगा पर बढ़ा तो है ही नहीं। तो ऐसे सिचुएशन पे जो क्लोज होगा वो कितने पे होगा, 16,010 पे क्लोज होगा। अब 16,010 पे क्लोज होने से उनको तो लॉस हो रहा है, करेक्ट, सॉरी उनको कोई इस एज सच कोई लॉस नहीं होगा, क्योंकि जितना उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया था उतना ही उनका पूरा का पूरा हो गया, सेम प्राइस पे गया, तो ना ही प्रॉफिट होगा और ना ही क्या होगा, लॉस होगा। तो इस हिसाब से इनका अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस निकालने जाएंगे तो हमारा क्या आएगा, ज़ीरो, ना कोई प्रॉफिट ना कोई लॉस। तो ये हमारे क्या हो गए, तीनों सिनेरियो हो गए index future के। और जब भी होता है प्रैक्टिकली ऐसे ही होता है, इनमें से कोई भी एक सिनेरियो होगी और डेली आपका माइनस लेस होता रहेगा। डेली आपका जो ये फ्यूचर प्राइस है, फ्यूचर प्राइस कितनी थी 16,010, यही फ्यूचर प्राइस से आपका जो भी रेट चल रहा होगा वो हमेशा कंपेयर किया जाएगा और उसी के हिसाब से आपका एडजस्ट किया जाएगा। इसी को तो कहते थे मार्क्ड टू मार्केट, है ना, यही तो होता था पूरा प्रोसेस। और नेट सेटलमेंट आपकी मार्जिन मनी से होता रहता था। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप प्लीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर क्वेश्चन में कोई भी आपका आता है, जैसे आपके सिलेबस की अगर बात करते हैं तो currency futures को उन्होंने सिलेबस में अलग से भी रखा है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट उसके टाइप्स अलग से, currency futures को भी रखा है। तो currency future क्या होता है आपको अच्छे से पता है कि currency future में क्या करते हैं, हम करेंसी एक्सचेंज करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि मेरे पास इतनी करेंसी है, अगर हम उसको हमको फ्यूचर में एक्सचेंज करना पड़ेगा तो किस प्राइस पे एक्सचेंज करेंगे, वो जो रेट होगा ना, वो रेट एक्सचेंज रेट वो आज ही हम फिक्स कर लेते हैं, करेक्ट। वही हमारा currency future contract होता था। तो अगर आपको currency future contract लिखने को आता है, जो कि यहाँ पे हमने समझाया है, पर आप याद रखिएगा कि उसके साथ आप फीचर्स अगर लिखना चाहें तो वो सारे फीचर्स आप यहाँ लिखेंगे जो कि किसके फीचर्स थे, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट के फीचर्स थे, याद है आपको। तो इनमें से जितने भी टाइप्स हैं, इन टाइप्स में से अगर कोई भी टाइप आता है आपको लॉन्ग क्वेश्चन में, तो आप लॉन्ग क्वेश्चन में उस टाइप को लिखेंगे, उसका एग्जाम्पल दीजिए और उसके आप ये फीचर्स अच्छे से मेंशन कर सकते हैं। जो भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का फीचर था वो सारे आप मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि सारे के सारे क्या हैं, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हैं। तो आप currency future में भी क्या लिखेंगे, ये भाई ऑर्गेनाइज एक्सचेंज है, स्टैंडर्डाइजेशन है, क्लियरिंग हाउस है, मार्जिन है, मार्किंग टू मार्केट है, एक्चुअल डिलीवरी रेयर है, ये सारे क्या हो गए, ये सारे आपके currency futures के फीचर्स हो गए। इसी तरह सारे के फीचर्स ये हो जाएंगे। क्लियर है? तो एग्जाम जब हो, एग्जाम टाइम में आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए क्लियर रहेगा। So wish you all the best, thank you so much.